हाय फ्रेंड्स, नमस्कार, कैसे हैं आप सब। मैं रेशु एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Reshu's baby care में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको बताने वाली हूँ, जैसे कि आप सबके बहुत से कमेंट्स आ रहे थे कि मैम बच्चे को gripe water कब दें, कैसे दें, किन कंडीशन में बच्चे को gripe water dena chahiye, क्या बच्चे को रेगुलर हम gripe water दे सकते हैं, ठंडियों में gripe water दे सकते हैं, कितने महीने के बच्चे को कितना gripe water dena chahiye, कितने टाइम dena chahiye, ठीक है। आज ये सारी बातें हम इस video में डिस्कस करेंगे, ठीक है, अच्छे से जानेंगे। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है video को पूरा देखें, ध्यान से देखें, एक एक बात आप अच्छे से सुनें। तो चलिए आज का video हम स्टार्ट करते हैं। video स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह वही रिक्वेस्ट है मेरी आप सबसे, चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और पास में जो घंटी है उसको भी दबा लीजिए, क्योंकि आने वाली video का टाइम टाइम पर आपको पता चल पाएगा और आप सारे video देख पाएंगे, वो भी फ्री में। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रेंड्स, बच्चे को gripe water kyo dena chahiye। क्या होता है कि जब बच्चा बॉर्न होता है या बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता है तो बहुत ज़्यादा परेशान करता है। बच्चे को काफ़ी सारी प्रॉब्लम होती हैं, बच्चे को उल्टियाँ होती हैं, जैसे बच्चा फीड करता है उल्टी कर देता है दही वाली, बच्चे को अपच की दिक्कत हो जाती है, गैस की दिक्कत हो जाती है, बच्चे के पेट में दर्द रहने लगता है। कई बार हम खुद नहीं समझ पाते कि बच्चे को आखिर हो क्या रहा है, बच्चा कंटिन्यूअसली रोता रहता है। अब बच्चा बोल के तो बता नहीं सकता कि मम्मा मुझे यहाँ पे पेन हो रहा है, यहाँ पे, वो हम समझ ही नहीं पाते हैं कि बच्चा आखिर रो क्यों रहा है। रात रात भर कई बच्चे रोते रहते हैं, हम नहीं समझ पाते उन बातों को कि बच्चे को आखिर क्या तकलीफ है। जैसे कि आपने देखा होगा कई बार बच्चा बहुत ज़्यादा हिचकियां लेता है, कभी-कभी बच्चे को ज़्यादा दस्त होने लगते हैं, बच्चे को कॉन्स्टिपेशन होने लगता है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स में आप बच्चे को gripe water दे सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, अगर आप डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं तो डॉक्टर gripe water वगैरह देने के लिए कभी भी रिकमेंड नहीं करता है, लेकिन gripe water हमारे बच्चों के लिए बिल्कुल सेफ होता है। gripe water में सोया ऑयल होता है जो कि बच्चे को कब्ज और हिचकी जो आती है ना बच्चे को बेवजह, उससे बचाता है। इसके साथ ही gripe water में थोड़ी सी मात्रा में चीनी भी पाई जाती है जो बच्चे के लिए बिल्कुल सेफ होती है, आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और जैसे आप सबको पता है कि gripe water पुराने टाइम से, बहुत समय से बच्चों को दिया जा रहा है। बच्चों की जो ये दिक्कत होती है ना छोटी मोटी, उन सब का सॉल्यूशन gripe water होता है। तो इसीलिए बच्चों के लिए gripe water पूरे तरीके से सेफ होता है। लेकिन अगर आपके माइंड में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है तो आप डॉक्टर की एडवाइस ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो मोस्टली बच्चों को ये सारी दिक्कतें होती हैं, जैसे कि कब्ज, दस्त, पेट दर्द और उल्टियाँ होना, हिचकी होना, ये सारी प्रॉब्लम्स ही बच्चे फेस करते हैं। तो अगर आपका बच्चा भी ऐसी प्रॉब्लम फेस कर रहा है तो आप बेझिझक बच्चे को gripe water दे सकते हैं। आप चाहे तो कंटिन्यू डेली दे सकते हैं, अगर नहीं चाहते डेली देना तो फिर आप क्या करें कि जब बच्चा आपका परेशान करे, रोए, बच्चे को कब्ज हो, बच्चे को दस्त हो, बच्चा हिचकी ज़्यादा करे या बच्चा उल्टियाँ ज़्यादा करे, तो आप बच्चे को gripe water उस टाइम दे दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि gripe water किस एज के बच्चे को kitna dena chahiye. सबसे पहले हम बात करते हैं न्यूबॉर्न के लिए। तो अगर आपका baby 0 टू 3 मंथ तक का है तो आप अपने बच्चे को 2.5 एम एल, मतलब कि आधा चम्मच, जो छोटी चम्मच होती है उसका आधा चम्मच आप अपने newborn baby को दे सकते हैं। अब बहुत से कमेंट्स आते हैं मेरे पास कि क्या बच्चे को पानी के साथ gripe water देना है या ऐसे ही देना है। तो डियर, जब तक आपका baby 6 मंथ का नहीं हो जाता है आपको पानी की बूंद baby को टच भी नहीं करना है। तो आप जैसे कि gripe water बच्चे को दे रहे हैं उसके बाद अपना ब्रेस्ट फीड करा दीजिए, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है, पानी देने की जरूरत ही नहीं है। और आप चाहे तो इसको 2 बार या 3 बार दे सकते हैं, क्योंकि newborn baby में क्या होता है कि बच्चे इतने ज़्यादा अपने हाथ पैर नहीं चला पाते हैं, एक्टिविटी नहीं कर पाते हैं। बच्चे क्या करते हैं, दूध पीते हैं और सो जाते हैं, दूध पीते हैं और सो जाते हैं, जिस वजह से उनके पेट में गैस बनती है और उनको पेट दर्द की समस्या भी हो सकती है। इसीलिए आप अपने न्यूबॉर्न को gripe water दे सकते हैं। अब बात करते हैं 3 टू 6 month baby को, मतलब कि 3 से 6 महीने के बीच अगर आपका बच्चा है तो आपको उसको कितना gripe water देना है। तो फ्रेंड्स, आप 3 से 6 महीने के बच्चे को 5 एम एल तक gripe water दे सकते हैं। 5 एम एल मतलब कि 1 चम्मच gripe water आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। तो वही सेम दिन में 2 बार या 3 बार आप अपने बच्चे को gripe water दे सकते हैं, ठीक है। और वही सेम कि आपको gripe water देने के बाद अपना ब्रेस्ट फीड करा देना चाहिए, क्योंकि आपका बच्चा 6 मंथ कंप्लीट अभी नहीं किया है तो आपको पानी बच्चे को नहीं देना है। अब बात करते हैं आपका baby 6 मंथ कंप्लीट हो चुका है तो 6 टू 12 month baby को आप कितना gripe water dena chahiye. तो फ्रेंड्स, 6 टू 12 month baby को 2 चम्मच gripe water आप दे सकते हैं। 2 चम्मच मतलब कि 10 एम एल तक आप अपने बच्चे को gripe water दे सकते हैं, आपका baby 6 टू 12 मंथ के बीच है तो, ठीक है। वही सेम 2 से 3 बार आप अपने बच्चे को दे सकते हैं। अगर ज़्यादा दिक्कत है, बच्चे को गैस, अपच, उल्टी वगैरह बच्चा कर रहा है, कब्ज की दिक्कत है, तो आप बच्चे को बेझिझक 2 से 3 बार gripe water दिन में दे सकते हैं। अब बात करते हैं 1 ईयर प्लस baby को, मतलब आपका बच्चा 1 साल का हो चुका है तब आप अपने बच्चे को कितना gripe water दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, 1 साल प्लस बच्चे को आप दिन में 3 बार 15 एम एल तक gripe water दे सकते हैं। 15 एम एल का मेरा मतलब है 3 चम्मच। 3 चम्मच आप आराम से 1 साल के बच्चे को gripe water दे सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा और समझ में आ गया होगा कि आपको अपने बच्चे को gripe water क्यों देना है और कब देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसे ही एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए और ऐसे ही देखते रहिए Reshu's baby care. Bye bye, thank you.